हैं अपने BSTC के लिए और अदर मान लीजिए अगर आप जैसे राजस्थान की किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करें तो राजस्थान जीके है वो बहुत ज़बरदस्त होना चाहिए। तो स्पेशली BSTC के लिए तो है ही, लेकिन उनके लिए भी कॉमनली इंपॉर्टेंट है जो राजस्थान जीके और राजस्थान की वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना। तो हम बात कर रहे हैं अपने 2023 के होने वाले एग्जाम के बारे में। तो आज अपना टॉपिक है राजस्थान की लोक कला। इससे पहले हमने राजस्थान की लोक कला फर्स्ट पार्ट में देखा था राजस्थान की फड़ चित्रण के बारे में। तो आज ये टॉपिक पूरा करेंगे और बिल्कुल अपने साथ जो जुड़ चुके हैं बिल्कुल तेजाराम जी, हाँ ये बिल्कुल welcome. आप सभी अपने चेक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा अपने सभी मित्रों को, क्योंकि ये क्लास अभी लाइव हो चुकी है। तो जस्ट हम चलते हैं अपने टॉपिक पर, और ये जो क्लास है ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप क्या करें जब भी अपनी इस क्लास पे आए तो अपने मित्रों को जरूर शेयर करेंगे, ठीक है ना। तो बात करते हैं राजस्थान की लोक कला, जिसमें पहला आपको पता होगा मांडना। मांडना क्या होता है? जस्ट अगर आपने आप देखो अगर एज ए लोकली होंगे तो आपको ये पता होगा कि राजस्थान की लोक कलाओं में मांडना काफ़ी इंपॉर्टेंट लोक कलाओं के रूप में आता है। अगर आप जस्ट आपको पता है तो ये क्या होता है कि जैसे आंगन जो होता है, घर का आंगन, आंगन में मतलब कहते हैं ना वो लोप लपाई करते हैं, यानी उसको लीपते हैं। जैसे मारवाड़ी में कहते हैं ना लीपन करो, क्या करो, लीपन करो। तो महिलाओं के द्वारा लीप पोत कर खड़िया बनाई जाती है। लीप पोत कर क्या बनाई जाती है, खड़िया बनाई जाती है। मतलब वो जो आंगन होता है उसको पोछा जाता है। Jitendra Kumar welcome dear, Azad Manish welcome dear, आपका स्वागत है आज की अपनी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास के अंतर्गत। तो मांडना से आप समझ चुके हैं, मांडना का मतलब यहाँ पर सिंपली है कि आंगन जो होता है उस आंगन में एक कलाकृति के रूप में होता है, इसके लिप क्लोज किया जाता है। जैसे आपने देखा होगा अगर आपके आसपास के मतलब वो छोटे एक अच्छे घर कहीं होते हैं ना, तो वहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा होता है। ओके, तो ये हो गया। अब मैंने कठपुतली, बिल्कुल कठपुतली के तो बारे में आपको पता होगा। कठपुतली के बारे में जैसे वो कोई एक जो मैन जो होता है जो इस कठपुतली का जो होता है वो क्या करता है, कठपुतली को नचाता है। यानी मान लीजिए काठ की या लकड़ी की जो गुड़िया बनाई जाती है, जिसको मतलब कपड़े ऐसे छोटे पहनाए जाते हैं और इसको किसी न किसी के अकॉर्डिंग नाच गान करवाया जाता है। ज़्यादातर इसके बारे में अगर आप ध्यान रखें, कठपुतली के बारे में ध्यान रखें तो दो तीन जो लाइन है वो एग्जाम में पूछी जाती है, इसको मैं आपको बता देता हूँ। तो स्थान सिंपली बात करते हैं, कठपुतली का जो जन्म स्थान है, कठपुतली का मतलब जन्म स्थान यानी कहाँ से पैदा हुई है, तो उसके बारे में आप सिंपली याद रखिएगा राजस्थान से, ठीक है ना। कहाँ से, राजस्थान। और राजस्थान में स्पेशली ये कहाँ पर होती है ज़्यादातर कठपुतली का नाच गान कहाँ पर होता है, तो उदयपुर और चित्तौड़गढ़, उदयपुर और चित्तौड़गढ़, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा। आपको पता होगा जैसे एक लकड़ी पर धागे से नाच कराया जाता है, ऐसे वो करके आता है ना कठपुतली, जैसे एक रोबोटिक डांस की तरह होता है, तो वैसे ही कठपुतली का ये कार्यक्रम होता है, ये आप सबको पता होगा।
ठीक है, आगे हम बात करें जो इंपॉर्टेंट है उसी तरह से, तो कठपुतली के बारे में तो आपको पता लग गया है। अब इसमें थोड़ा सा एक आध और बता देते हैं ताकि आपको ध्यान रहे। तो सिंपली बात करें कठपुतली के बारे में तो मारवाड़ इन नटों का मुख्य स्थल है और इसमें स्वर्गीय देवीलाल सामर के नेतृत्व में लोक कला मंडल उदयपुर है, उसकी स्थापना के रूप में सहयोग दिया गया था। अब इसमें क्या होता है कि किसी भी एक सिस्टम को एक प्रतिलिखित किया जाता है, एक नाटक होता है ना, तो जैसे मंच पर नाटक होता है और उस नाटक को करने के लिए लोग वहाँ पर होते हैं और किसी नाटक को हूबहू मंच पे उकेरा जाता है। अब बिना कलाकारों के किसी कहानी को, किसी घटना को लोगों के मध्य बताना तो कठपुतली के जरिए बताया जाता है। तो जैसे पृथ्वीराज संयोगिता का जो स्वयंवर जो कथा है या और विभिन्न अलग अलग तरह की जो मोस्ट पौराणिक कथा है उनको कठपुतली के जरिए लोगों के समक्ष प्रदर्शन के रूप में किया जाता है। ठीक है, आगे बात करते हैं तोरण। बिल्कुल तोरण के बारे में आपको पता होगा, तोरण के बारे में बिल्कुल ये एक्चुअल में देखो सिंपली बताया गया है कि तोरण जब आपने देखा होगा अभी काफ़ी समय विवाह का जो सीजन चल रहा था, तो अगर आप कई शादी ब्याह में गए हैं तो आपको पता होगा कि दूल्हा है वो जब दुल्हन के यानी लड़की के घर पर प्रवेश करता तो उससे पहले मान लीजिए ये गेट होता है, ठीक है ना, ये घर का जो गेट होता है, ठीक है ना। अब इस घर के जो गेट होता है यहाँ पर एक सिंपल सा तोरण लगा होता है और जब भी दूल्हा एंटर करता है तो शुरुआत में जो पहला जो एंट्री गेट होता है वहीं से वो क्या करता है, एक लकड़ी से इसको मतलब टॉर्च करता है कि भाई मैं इस किले को फतेह कर रहा हूँ। तो इस तरह से ये जो घर के जो मेन गेट पर जो होता है सामने उसको तोरण कहते हैं। तो मांगलिक अवसर पर हम लिखेंगे यहाँ पर विवाह के अवसर पर दूल्हे के द्वारा, किसके द्वारा, दूल्हे के द्वारा, ये ध्यान रखिएगा क्योंकि आप ये अपनी बेसिक सिंपल चीज आप ध्यान रखेंगे। विवाह के अवसर पर दूल्हे द्वारा दुल्हन के घर में प्रवेश द्वार पर लगे लकड़ी के तोरण को क्या कहते हैं, टिक करते हैं या टॉक करते हैं। मतलब वो एक सिंपल सी बात है ना कि वो तोरण को ऐसे टॉस करते हैं कि भाई ये तोरण है, इसको टॉस करते हैं या ये इसको फतेह करते हैं, किले को टच कर दिया, वो आगे बढ़ते हैं, तो वो वाला होता है। आगे बात करें कावड़ के बारे में। तोरण के बारे में तो आपको समझ में आ गया। अब कावड़ क्या है, देखो ये सिंपली एग्जाम में आएगा कि कावड़ क्या है या फिर तोरण क्या होता है। एक वैवाहिक कार्यक्रम संबंधित है, शिक्षा से संबंधित है, खेलकूद से संबंधित है, तो वो इस तरह से आपको एक ऑब्जेक्टिव रूप में आएगा। तो कावड़ के बारे में देखो ध्यान रखिएगा, जैसा नाम है उसी तरह से आप समझ जाइएगा, ठीक है ना। ये एक मंदिर नुमा काष्ठ कलाकृति होती है, यह मंदिर नुमा काष्ठ कलाकृति, यानी काष्ठ की जो लकड़ी होती है ना डियर, काष्ठ की, किरण मीना welcome dear. यहाँ पर ये जो कावड़ का मतलब होता है कि ये <clears throat> क्या होता है कि कावड़ जो है ये एक लकड़ी, जो काष्ठ की लकड़ी होती है उसकी डिजाइन से एक मंदिर की कलाकृति बनी होती है जो कावड़ कहलाती है। क्या कहलाती है? कावड़ कहलाती है। और अगर देखा जाए तो ये देवी देवताओं के संबंधित चित्रों के रूप में अभिव्यक्त होती है और कावड़िए इनका वाचन करते हैं। अगर बात करें तो ये देवी देवताओं से संबंधित होती है, देवी देवताओं से संबंधित, ठीक है। और बात करें कि ये जो कावड़ है वो कहाँ बनाए जाते हैं, ज़्यादातर कहाँ फेमस है? बस्सी में। कहाँ फेमस है? बस्सी। अब आपको पता होगा बस्सी तो कहाँ है? जयपुर में। कहाँ है? जयपुर में, ठीक है ना। सर <clears throat> कब लगी क्लास में? तो लेट हो गई, जस्ट अभी लगी है, कोई ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, बस ये शुरुआती टॉपिक मैं आपको पढ़ा रहा हूँ लोक कला के बारे में। आप बात करते बाजोट, बिल्कुल आपके कई गाना भी सुना, मतलब जैसे शादी ब्याह में जाते हैं ना तो कहीं सुना होगा बाजोट यो ऐसा करके भी कोई वर्ड होता है। देखो मुझे फुली याद नहीं है क्योंकि ये तो लोकगीत की तरह होते हैं। तो बाजोट का मतलब एक्चुअल में क्या होता है, आपने देखा होगा जैसे कोई महापुरुष है या कोई भगवान वगैरह जो है वो एक किसी समतल एक लकड़ी के एक बना होता ना, जैसे टेबल होता है, वो टेबल के जैसा ही होता है जिस पर भगवान को बैठाया जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? बाजोट कहते हैं, ठीक है। जैसे मैं एक सिंपल देखो रो के रूप में बता देता हूँ, इसके मतलब चार पोर्शन होते हैं, तो आप वो समझ जाइएगा। मैं कैसे बताऊँ अब, ठीक है, एक बार आप समझ जाइएगा। इस तरह से यहाँ पर जो होता है एक लकड़ी का जो बना होता है टेबल की तरह टेबल होता है, ठीक है ना, जिस पर देवता की मूर्ति वगैरह है वो उसका वहाँ पर इसको रखा जाता है। या अगर आपने अपने घर में भी देखा होगा, हम जब देवताओं की पूजा करते हैं तो कहीं ना कहीं आपने देखा होगा आपके घर के जो कुल देवता वगैरह जो है वह एक पार्ट पर एक लकड़ी के बने हुए छोटा सा एक होता है जो टेबल की तरह होता है, लेकिन उसके जो टांगें होती है उसकी बहुत छोटी होती है, तो उस पर बैठाया जाता है, तो उसे हम कहते हैं बाजोट। क्या कहते हैं? मांगलिक अवसर पर दूल्हा जो होता है, जैसे हल्दी रस्म वगैरह होती है, वो जिस पर बैठता है, अगर आपने देखा होगा अभी तो ज़्यादा हाई प्रोफाइल होते हैं तो वो बड़े बड़े सोफे लाते हैं, लेकिन शुरुआत में जो होता है जैसे नारियल वगैरह देने आते हैं बच्चे को, तो वो किस पर बैठता है वो लड़का, वो बाजोट पे बैठता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ चुके होंगे बाजोट। तो बाजोट के बारे में अगर पूछा जाए तो आप कैसे लिखेंगे, तो इसमें बता दूं कि विवाह अन्य मांगलिक अवसरों पर, विवाह या अन्य मांगलिक अवसरों पर भोजन पूजा के थाली है वो नीचे रखी जाती है, यानी मांगलिक अवसर पर, मांगलिक अवसर पर भोजन या पूजा सामग्री इस पर रखी जाती है, ठीक है ना। यानी ये जो बाजोट है तो यहाँ पर कोई भी रखा जा सकता है जो पूज्य है और उसको पूजा जाता है। ये समझ में आ गया बाजोट के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है, बेवाण। बिल्कुल ये एग्जाम में आ चुका है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको मोस्ट मान लीजिएगा क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम में आया और इस बार भी संभावना है कि ये एग्जाम में आएगा। तो बेवाण, बेवाण से आप क्या समझते हैं, बेवाण क्या है? देखो ये काफी बार आया इसलिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि लकड़ी के बने देव विमान होते हैं। क्या होता है ये? लकड़ी के बने, लकड़ी के बने देव विमान, ठीक है। यानी सिंपल ही होता है ना, जैसे आपने कई बड़ी बड़ी रथ यात्राएं देखी हो तो रथ यात्राएं, अब उस रथ यात्रा में एक मंदिर बना होता है, जैसे मान लीजिए इस तरह से एक मंदिर होता है, ठीक है ना। और इस मंदिर के देखा जाए तो इसको पकड़, ये जो मंदिर होता है, ठीक है ना, ये जो मंदिर मान लीजिए, अब यहाँ पे इसको इस तरह से ये बना होता है, ये वाला मंदिर मान लीजिए, तो इधर से इधर पकड़ा जाता है, ठीक है ना, बेवान। तो ये लकड़ी का होता है देव विमान, यानी यहाँ पर भगवान बैठाए जाते हैं उसकी रथ यात्रा निकाली जाती है। क्या निकाली जाती है? रथ यात्रा निकाली जाती है। तो लकड़ी के बने देव विमान होते हैं। ये यात्रा के जाते समय क्वाड के यूज किया, बिल्कुल बिल्कुल। और इसमें आपको पता होगा ये यहाँ पे गेट भी होते हैं, आपने देखा जैसे बाहुबली का एक सीन देखा होगा तो उसमें एक रथ यात्रा होती है जिसमें भगवान की मूर्ति है या भगवान को है वो किसी जगह पे ले जाया जाता है या गांव में एक यात्रा के करवाई जाती है भगवान की, तो वो जिस लकड़ी के बने उस व्यवस्था में बैठते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं यहाँ पर बेवान कहते हैं। तो ये ध्यान रखिए, लकड़ी के बने देव विमान, क्या कहेंगे? देव विमान कहेंगे। बिल्कुल किरण जी सही कहा आपने, तो यहाँ से आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट इंपोर्टेंट सापे। सापे के बारे में आपको पता होगा। छापे, छापे मतलब वो मत मानिएगा कि वो जो मेल जो होते हैं मतलब आदमी होते हैं वो कहते हैं ना वो छापा, वो छापा नहीं है। यहाँ पर छापे मतलब जैसे वो छपाई करने का कार्य जो होता है ना, प्रिंटिंग का कार्य जो आप कहते हैं। सर ये चौकी होती है जिस पर पूजा की जाती है। <clears throat> बिल्कुल। अब देखते हैं सापे के बारे में जानिए। देखो सापे के बारे में आपके एग्जाम में पूछा जाएगा तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि कपड़े पर हाथ से सफाई करने में प्रयुक्त लकड़ी के जो छापे होते हैं वो कराए जाते हैं। नहीं, अगर आपने देखा हो कि कई बार क्या होता है कि लकड़ी का एक बना होता है जिसको किसी पर प्रिंट करवाया जाता है, यानी रबर प्रिंट की छिल होती नहीं, छिल नहीं होती क्या, जैसे आप कहीं पे छिल लगाते हैं तो वो प्लास्टिक की बनी होती है, लेकिन यहाँ पर एक लकड़ी की है और लकड़ी की जो एक सील की तरह होती है और इसी से जो है वो सफाई का कार्य किया जाता है कपड़े पर, ठीक है ना, कपड़े पर लकड़ी के द्वारा छाप की जाती है, ठीक है ना। आप समझ गए होंगे। जैसे अभी मैंने सिल वाला बता दिया, जैसे वो सिल लगाते हैं पेपर पेज पर तो वो सीधा निशान उगरता है, मतलब वहाँ पर प्रतिबिंब होता है। तो वैसे ही यहाँ पर कपड़े पर लकड़ी के आकृति के रूप में जो बना होता है, जिसको रंग में भिनो के उसके कपड़े के ऊपर इसको रखा जाता है तो वो छाप प्रिंट हो जाती है, तो इसको सापे कहा जाता है। कपड़े पर लकड़ी के द्वारा छाप की जाती है, समझ चुके होंगे इसके बारे में। अब बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट खांडे। खांडे के बारे में देखो ऐसा समझिएगा कि आपने देखा छोटे बच्चे जो कभी कभार देखे लकड़ी से खेलते हैं, तो अगर उसको थोड़ा मॉडिफाई करके अगर समझाऊं कि जो तलवार जो होती है, ठीक है ना, अगर वो तलवार लकड़ी की हो और एज एक फंक्शन के रूप में उस तलवार पर डिजाइन करके उसे एज फंक्शन के दौरान यूज की जाए तो वो कहलाती है खांडे। क्या कहलाती है? खांडे। समझ में आ गया? समझ में आ गया। यानी तलवार की तलवार ही है सिंपल सी, ठीक है ना, ये चाहिए हैंड ही हो गया, पकड़ने वाला हो गया। अब यहाँ पर इस तरह से जो होती है तलवार तो आप समझ ही रहे, ये लकड़ी की बनी होती है। क्या बनी होती है? लकड़ी की बनी होती है। और ये किसी फंक्शन या मांगलिक अवसर पर होती है। इस पर क्या होती है, यहाँ पर ये जो है डिजाइन की जाती है, यहाँ पर छोटी मोटी क्या की जाती है, डिजाइन की जाती है, तो इसे कहते हैं खांडे। क्या कहते हैं? खांडे कहते हैं, ठीक है ना। तो होली के अवसर पर लकड़ी के, तो ये ध्यान रखिएगा ये होली के अवसर पर होता है, होली के अवसर पर इसका उपयोग होता है, होली के अवसर पर, बस ये ध्यान रखिएगा क्योंकि काफी बार एग्जाम में आता है। होली के अवसर पर तलवार नुमा खांडे, तलवार नुमा खांडे जिस पर रंगीन चित्र कलाकृति उकेरते हैं या उकेरी जाती हैं, ठीक है ना। इस तरह से आप समझ जाइएगा, ठीक है। तो खांडे के बारे में समझ में आ गया। होली के अवसर पर लकड़ी की एक तलवार है वो इन कार्यक्रम में उपयोग होती है, और उस तलवार लकड़ी की जो स्वॉर्ड होती है, यानी यहाँ पर हम बात करें जो लकड़ी की ये तलवार है, इस पर यहाँ पर जो डिजाइन की जाती है और ये जो पूरी वस्तु है इसको खांडे कहा जाता है, और ये लोक कलाओं में काफ़ी प्रसिद्ध है, इस पर ध्यान रखिएगा। सर एक टॉपिक रह गया है BSTC में आपका राजस्थान की छतरियाँ और महल। बिल्कुल राजस्थान के तो टॉपिक बहुत सारे रह गए हैं क्योंकि अभी वो वैसे विज्ञप्ति में यानी टॉपिक बहुत सारे हैं। मैंने तो कुछ एक टॉपिक अभी ला रहा हूँ और काफ़ी ज़्यादा टॉपिक है, क्योंकि जब तक BSTC का एग्जाम होगा तब तक तो हम लगभग आपके सभी टॉपिक है वो कवर कर देंगे। अब बात करते हैं सांझी के बारे में। सांझी से आपको ये समझना है कि राजस्थानी कन्याओं के द्वारा रंगीन कलाकृति व्रतोत्सव होता है। ये क्या होता है? व्रतोत्सव। राजस्थानी कन्याओं द्वारा व्रतोत्सव यानी एक उत्सव है। क्या है ये? लोक नृत्य कला भी टॉपिक नहीं रहा, ये बिल्कुल नहीं हुआ है अभी, तो कुछ एक टॉपिक ही हुए हैं और ये आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। यानी अपने जो ये BSTC की जितनी भी क्लासें अभी तक हुई है उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है। आप चैनल पर एक प्लेलिस्ट में जाइएगा और BSTC की क्लास देखिएगा कि क्या क्या क्लासें हो चुकी है, आपको वहाँ से सब मिल जाएगा। तो राजस्थान की जो कन्याएं हैं उनके द्वारा ये एक व्रत उत्सव मनाया जाता है और ये एक मतलब एक झांकी निकाली जाती है। क्या निकाली जाती है? झांकी निकाली जाती है, तो ये झांझी कहलाती है। इसके बारे में देखिए थोड़ा सा बताएं तो ये कब होता है, तो आश्विन की प्रतिपदा से लेकर पितृपक्ष के पूरे 15 दिनों तक ये मनाया जाता है और राजस्थान की लोक देवी गौरी पार्वती के रूप में इसको उपयोग किया जाता है। यानी इसमें क्या, यहाँ पर एक लोक देवी को उपयोग में रखा जाता है, यानी लोक देवी, और लोक देवी के रूप में पार्वती है वो इस सांझी की एक प्रमुख देवी होती है और उसके लिए ही ये कार्यक्रम जो होता है या ये लोक कला के रूप में कन्याओं के द्वारा इस सांझी है वो निकाली जाती है। तो सांझी किसके उपलक्ष्य में निकाली जाती है? देवी पार्वती के उपलक्ष्य में निकाली जाती है, ये ध्यान रखिएगा। अब सिंपली बात करें तो यहाँ पर अगर बताएं तो सबसे प्रसिद्ध सांझी है वो कहाँ की है? तो उदयपुर के मनचंद राय मंदिर की सांझी सबसे ज़्यादा फेमस है, तो ये नोट कर लीजिएगा, उदयपुर की। तो सांझी मतलब एक आपको समझ में आ रहा है ना कि एक देवताओं की जैसे एक निकाली जाती है सुबह मतलब एक यात्रा निकाली जाती है ना, तो बस वही होती है। यहाँ पे एक ये राजस्थान की कन्याओं के द्वारा एक व्रतोत्सव होता है जिसमें इनके और इनके विभिन्न कलाकृतियों के साथ सजाते हुए रंगीन ये एक लोक कला है जिसमें देवी पार्वती को आराध्य मानते हुए ये सांझी निकाली जाती है। लेकिन उदयपुर की जो सांझी है वो ज़्यादा फेमस है, क्यों? क्योंकि उदयपुर का मनचंद्र राय, ध्यान रखिए मनचंद्र राय जो मंदिर है, मनचंद्र राय या नाथ भी कहते हैं, तो नाथ लिख दीजिए सही रहेगा, मनचंद्र नाथ मंदिर, ठीक है ना। यहाँ की जो ये जो सांझी है वो काफ़ी फेमस है या प्रसिद्ध है, ये नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं थापा। थापा क्या होता है? थापा पता है ना? थापा आपने देखा होगा अपने राजस्थान के एक कल्चर में कि लोग कहीं शादी ब्याह सगाई में जाते हैं तो वो कलर, हाथ का जो कलर होता है, यानी थाली में कलर भरा होता है, उसको हाथ उस वहाँ पे टच कर लेते हैं और वही वापस क्या करते हैं, ऐसे लगाते हैं। मान लीजिए मेरे यहाँ पर हाथों में पूरा कलर किया हुआ है, रेड, येलो या पिंक है, और इसको मैं किसी व्यक्ति के पीठ के पीछे ब्लैक वाइट शर्ट पे ऐसे क्या करता हूँ, ऐसे लगा देता हूँ, तो ये क्या हो गया, थापा हो गया। क्या हो गया, थापा। यानी हाथ की जो प्रिंट है वो किसी व्यक्ति के है वो पीठ के पीछे लगाई जाती है। ये एक मांगलिक अवसर पर ये एक कला के रूप में होता है, क्योंकि मैंने भी इसका एक रियल डेमो देखा है और ये एक लोक कला का एक आंचलिक उदाहरण है। थापा समझ गए हैं ना आप, थापे से आप समझ गए होंगे, काफ़ी पॉपुलर है। तो थापे के बारे में अब आपको कैसे लिखना है तो वह मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, जिससे आपको समझ में आ सके। हाथ की अंगुलियों के धप्पे देकर दीवार पर जो चित्र बनाए जाते हैं वो भी होते हैं दीवार और किसी के ऊपर होते हैं, ठीक है ना। हाथ की उंगलियों द्वारा दीवार या अन्य जगह निशान छोड़ना, ठीक है ना, यहां से क्लियर हो जाएगा, निशान छोड़ना। ओके, थापा हो गया। अब पाने, पाने, पाने मतलब क्या होता है? पन्नो। अब कहेंगे पन्ना क्या होता है? वो पन्ना होता है ना, कॉपी का पन्ना, बस उससे समझ जाइए। पन्ना, कॉपी का जो पन्ना होता है वो किसका पन्ना होता है? कॉपी का जो पन्ना यानी पेज। तो ये जो पेज होता है वो होता है कागज का। किसका होता है? कागज का। अब इसको हम ले जाते हैं एक लोक कला में, तो आप उसको ऐसे समझिएगा कि राजस्थान के जो लोक देवी देवता हैं उनको बड़े कागज़ के पेज पर है वो छापा जाता है, क्या कहते हैं, प्रिंट किया जाता है। और यानी वो देवताओं से संबंधित, आप पता हो ना कि जब हम देवताओं की जैसे कहीं पूजा अर्चना करते हैं तो काफ़ी बार देखा होगा कि कागज़ प्रिंट होती है, उसमें देवता की प्रतिछाया होती है, प्रतिलिपि होती है, तो उसका पूजन करते हैं। तो बस वही, यानी कागज़ पर जो देवताओं की जो प्रिंटिंग जो होती है उसी को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं पाने। क्या कहते हैं? पाने कहते हैं। सर आपकी thank you dear. <laughs> अपना ये जो है वो प्रोफेशनल है, ठीक है, तो थोड़ा इस पर ध्यान दीजिएगा। पाने, हाथ की अंगुलियाँ, ये नहीं, ये पाने, पाने के बारे में ध्यान रखिएगा। देवताओं की छवि या चित्र कागज के पन्ने पर उखेरना, ये क्या, और वही यही क्या कहलाते हैं? पाने कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? पाने कहलाते हैं। समझ गए होंगे ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में आ जाता है, तो इसलिए ध्यान रख लीजिएगा। अब जैसे राजस्थान के बात करें तो गणेश जी, लक्ष्मी जी, रामदेव जी, गोगा जी, श्रीनाथ जी, शिव पार्वती के पाने हैं, वो काफ़ी प्रसिद्ध है। और ये जो पाने होते हैं यानी कागज़ पर, यानी कागज़ पर देवताओं की चित्र है वो बनाए जाते हैं और ये चित्र कहीं दीवार पे वगैरह ये प्रिंट किए जाते हैं और उसका पूजन किया जाता है, तो इसको दौरान ये पाने काम में आते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट, ये तो बता दिया, इसके बाद कुछ एक और कला के रूप में कुछ प्रसिद्ध राजस्थान की लोक कलाएं हैं, उसको भी देख लीजिएगा।
क्योंकि एग्जाम के अंतर्गत आपको पता होना चाहिए। वहाँ पे क्या होता है, ऑप्शंस होते हैं। आप कहते हैं सर ऑप्शंस वाले इजी रहते हैं, लेकिन ऑप्शंस में आप कंफ्यूज हो जाते हैं। अब मैंने जैसे बता दिया, अब मैं अगर आपको कह दूं कि बाजोट क्या होता है, मैंने अभी आपको क्या कह दिया कि भाई बाजोट क्या होता है बताइए। बाजोट बच्चों के खेल से संबंधित है, या हम कहें कि ये या कि पशुओं की किसी आइटम या किसी वस्तु से संबंधित है, राजस्थान के किसी भोज्य सामग्री का नाम है, या कोई रीति रिवाज है, या फिर ये एक कला है। तो अगर आपको ऐसे कंफ्यूजन वाले प्रश्न पूछते हैं तो तभी क्लियर होगा कि भाई बाजोट क्या है। बाजोट ये मांगलिक अवसर के दौरान एक टेबल नुमा एक बना होता है लकड़ी का, जिसके ऊपर पूज्य सामग्री या भोजन रखा जाता है। तो ये आपको इस मतलब पूरा जो क्लियरली याद होगा ना तो अच्छे से आप कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ये जो भी मैं बता रहा हूँ ना और जो समझा रहा हूँ उसको समझिएगा, क्योंकि एग्जाम में जो कोई भी अगर प्रश्न आता है तो उसमें चार ऑप्शन होते हैं और अगर क्लियरली याद नहीं होता तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, तो अब जस्ट हम बात करते हैं नेक्स्ट, राजस्थान की नेक्स्ट जो कला है वो है गोदन या गोदना। अब ये तो आप सबको पता होगा, ये तो आप सभी को पता होगा गोदना यानी एक बात करें प्रिंटिंग, हाँ नहीं प्रिंटिंग नहीं, टैटू। टैटू समझ में आ गया। अब टैटू से आप समझ चुके आजकल काफ़ी ट्रेंड है टैटू का, तो मतलब बनाते हैं वगैरह, तो देखा होगा। तो राजस्थान के अंतर्गत आपने देखा होगा कई अपने जैसे मेले में वगैरह कहीं ना कहीं जाते हैं तो वहाँ पर काफ़ी सारे देखे होंगे जो एक ड्रॉ करने वाले लोग बैठते हैं तो मशीन के द्वारा हाथों पर गोदते हैं और वो हमेशा के लिए उस पर निशान बन जाता है, तो वही कहलाते हैं गोदना। क्या कहलाते हैं? गोदना। हाँ बिल्कुल अंशराम जी, बाजोट, बाजोट पर बिल्कुल, तो ये मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है। मंदिरों का बैठा कर, बिल्कुल यस यस सही बात बताई आपने। तो गोदना आप समझ चुके हैं ना, गोदने के बारे में तो आपको अंग चित्रांकन की विशिष्ट कला है ये, अंग चित्रांकन की विशिष्ट कला, विशिष्ट कला समझ में आ गया ना। टैटू, अब टैटू कहाँ पे बनता है, बॉडी वगैरह किसी पार्ट पे बनता है, तो बस वही होता है, गोदना कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इसी तरह की एक और लोक कला की हम बात करें और इस पर ध्यान रखिएगा, पिछवाई, पिछवाइया, पिछवाइयों के बारे में शायद आपको पता होगा। पिछवाइया ये क्या है आपको जनरली पिछवाइयों के बारे में पता होगा क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में आप सभी को आपको पता होगा। पिछवाइया विशेष रूप से अगर देखें तो मंदिरों में देवी देवताओं की मूर्तियों की पृष्ठभूमि में सज्जा है तो बड़े आकार के रूप में इसका चित्रण होता है। पिछवाइया, पिछवाइया देखिए एक सिंपल, देखो मैं आपको अगर बताऊं तो लक्ष्मी जी का पाना, हाँ बिल्कुल बिल्कुल लक्ष्मी जी का पाना। देखो पिछवाया है वो कहाँ की फेमस है, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आता है। तो पिछवाया है वो नाथ द्वारा की फेमस है। क्या आप क्या की फेमस है? नाथ द्वारा की। और पिछवाया में क्या होता है कि देवता जो होती है उसकी पृष्ठभूमि जो होती है, देवताओं की जो पृष्ठभूमि है तो उसके पीछे बड़े कपड़े पर हैं वो देवताओं की किसी गाथाओं को उखेरा जाता है और वह उसके पीछे है यानी उसके पृष्ठ में है वो उसको लगाया जाता है, ठीक है ना। समझ गए होंगे ना। जैसे बैकग्राउंड, क्या कहेंगे हम, बैकग्राउंड कहेंगे। समझ में तो आ रहा है ना, सिंपल ही आपको जो बता रहा हूँ कि भाई पिछवाया कहाँ की फेमस है, नाथद्वारा की। पिछवाया क्या होती है कि देवी देवताओं के मंदिर के पृष्ठ जो होती है पृष्ठभूमि पर वो विभिन्न उनकी गाथाओं से संबंधित जो है या उनकी चित्र को है वो उस कपड़े पर उखेरा जाता है और उसको उसकी पृष्ठभूमि में लगाया जाता है, ठीक है ना। पिछवाया समझ चुके होंगे, ये एक बैकग्राउंड चित्र भी कह सकते हैं पीछे का, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। <clears throat> और एग्जाम में ज़्यादातर ये आता है कि पिछवाया कहाँ की फेमस है, पिछवाया कहाँ की फेमस है, तो ये ध्यान रखिएगा नाथद्वारा की पिछवाया फेमस है। और ये इसमें होता ये वापस बता रहा हूँ कि कपड़े पर देवताओं की जो चित्र है या फिर देवताओं की किसी विशेष विशेषताओं को उकेरा जाता है और उसको देवताओं के, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मूर्ति है तो इसके पीछे है जो वो लगाई जाती है, ठीक है। समझ में आ गया है। पिछवाया देवी देवताओं के चित्रांकन कपड़े पर पृष्ठभूमि में लगाया जाता है, ठीक है ना, पृष्ठभूमि में लगाया जाता है। समझ में आ गया सर। ये दिवाली पर लक्ष्मी जी का पाना दीवार पर चिपका कर पूजा की जाती है। यस, बिल्कुल एकदम सही पॉइंट पकड़ा है आपने, यही तो होती है पाने के, ये तो कहते हैं अपन इसमें ये सामग्री के रूप में आती है, तो आपको पता होगा। नेक्स्ट बात करें बटेवड़े, और ये तो आप सबको पता होगा, मुझे बताइए बटेवड़े। और साथ ही साथ में एक इसके साथ एक और बता देता हूँ, थापड़ा। फाफड़ा मत करना, फाफड़ा कहो तो फाफड़ा याद आ जाएगा, गुजराती डिश याद आ जाएगी, ठीक है ना, वो मत कीजिएगा। मोस्टली कृष्णा लीला की पिछवाया, बिल्कुल नाथद्वारा में कृष्णा जी बहुत ही पॉपुलर है। ओके, अब मुझे बताइए बटेवड़े क्या होते हैं। और ये अपने एक राजस्थान की लोक कलाओं के अंदर, राजस्थान की अपने जब मारवाड़ी है या ये अपने लोकलिटी है तो आपको पता होगा, ठीक है ना, कि बटेवड़े क्या होते हैं, बटेवड़े क्या होते हैं और थापना क्या होता है। तो अगर आपको पता है, यस बिल्कुल आपको पता होगा कि जो गोबर होता है, गोबर आपको पता है ना, गोबर को सुखाकर बटेवड़े बनाए जाते हैं। मान लीजिए जो गोबर जो होता है, उस गोबर को कहीं समतल भूमि पर एक गोल गोल राउंड में वहाँ पर रख दिया जाता है और वो सूख जाता है, तो उसको है एज मान लीजिए लकड़ी की जगह प्रयुक्त किया, मतलब आग में जो लकड़ी डालते हैं उसकी जगह उसका प्रयोग किया जाता है, उसको कहते हैं बटेवड़े। समझ में आ गया ना। हाँ, भील जनजाति करवाते हैं हाथों में यहाँ गोदना, बिल्कुल सही है। बटेवड़े समझ में आ गया ना, यानी मारवाड़ी में के सोणो का के सोणो के, मुझे ये याद है, सोना या सोणो, ठीक है ना। समझ में आ गया, आपको पता होगा, क्योंकि अब मेरे पास डिजिटल बोर्ड होता तो मैं सीधा उसका एक फ़ोटो ही यहाँ पे ले आता। वैसे आपको पता होगा कि जो गोबर होता है उसको सूखा कर जो बनाया जाता है, लकड़ी की जगह आग के रूप में प्रयुक्त में जो किया जाता है वो कहलाता है सोना। अब बात करते हैं थापड़ा क्या होता है। मारवाड़ी सोना, हाँ बिल्कुल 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 सही बात बताया कुमार जी, बिल्कुल। थापड़ा देखो, थापड़ा क्या होता है, बहुत सारे जो ये बटे बड़े होते हैं, इसको जैसे मान लीजिए ये ऐसे हैं बटे बड़े, ठीक है, इसको एकदम लिस्ट में जैसे रख दिया जाता है, मतलब पूरी तरह जमा दिया जाता है, ठीक है ना, कि भाई कभी बारिश का मौसम हो या कोई भी हो तो पहले से ही इसको क्या कर दिया जाता है, इकट्ठे किया जाता है। जैसे ये पूरा है, ये इसको ढका जाता है, क्या दिया, ढका जाता है, ठीक है ना। ये सभी क्या है, ये सभी बटे बड़े हैं और इस सभी को एक साथ ढक दिया जाता है ताकि जैसे लकड़ियों को इकट्ठा किया जाता है ना बाद में काम आते हैं, वैसे बटे बड़े को एक साथ इकट्ठा किया जाता है और ये इसको हम कहते हैं थापड़ा। क्या कहते हैं, थापड़ा। समझ में आ गया ना बिल्कुल। तो ये वाला सिंपल याद रखिएगा कि भाई बटे बड़े क्या होते हैं, गोबर का सूखा कर जो बनाया जाता है और उसको सोने भी कहते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट है उसके बारे में, हीड। नेक्स्ट बात करते हैं हीड, ये आप समझ चुके हैं हीड क्या है। देखो हीड के बारे में भी थोड़ा समझ लीजिएगा, क्योंकि जो राजस्थान की जो लोक कला है इससे संबंधित तो आपको हर बार प्रश्न आता है एग्जाम में। राजस्थान देखो, अगर आप राजस्थान के गवर्नमेंट की तैयारी करते हैं ना किसी भी फील्ड में जाने की, तो राजस्थान जीके तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब भले वो BSTC class हो या अदर क्लास हो, Rajasthan GK is the top important most है, क्योंकि अगर आपको करनी है राजस्थान के जॉब की गवर्नमेंट की तैयारी तो बस आप ये सही पॉइंट पर सही जगह पढ़ रहे हैं। तो बात करते हैं हीड, मिट्टी का बना हुआ पात्र होता है, ये समझ जाइएगा, मिट्टी का बना पात्र, मिट्टी का बना पात्र, ठीक है ना। इसमें दिया रखा जाता है और ये यूज कब होता है, दिवाली के समय, दिवाली के समय बच्चों द्वारा। तेल के, आपको पता हो ना, अगर आपको पता हो, जैसे ये एक ये, मतलब एक दिवेल होता है, ठीक है ना। ये मैं आपको थोड़ा सा ड्रॉ करके बता देता हूँ। ये जैसे है, अब इसको किसी एक बॉक्स में पैक कर लिया जाता है और इसको पकड़ा जाता है इस तरह से, ठीक है ना। और यह दिवाली के समय जाते हैं तो वो सभी उस पर क्या ऑयल डालते हैं, क्या डालते हैं, ऑयल डालते हैं। तो यही जो है इसको हम हीड कहते हैं। क्या कहते हैं, हीड कहते हैं। आपको पता है, घर मैरियो गैलो ककजी तेल दीजो। हाँ हंसाराम जी, आप बिल्कुल पक्के मारवाड़ी हैं। ये बिल्कुल, मैं तो इसको भूल ही गया हूँ। मैंने भी एक दो बार कभी ना कहीं ना अपने चाइल्डहुड में इसका यूज़ किया है। हम घर घर जाते हैं और तेल लेते हैं, क्या लेते हैं, तेल लेते हैं। बिल्कुल आपको ये बिल्कुल सही याद है, ये आप समझ चुके हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हम बात करें तो है घोड़ा बापसी, और ये आप सभी को पता होगा।
घोड़ा बावसी, ठीक है ना। घोड़ा बावसी के बारे में आपको जनरली ये पता होगा कि मिट्टी के बने कलात्मक घोड़े, मिट्टी के बने कलात्मक, जैसे अगर आपको पता है, जैसे अपने मामा जी का जो थान होता है उसमें मामा जी की जो मूर्ति होती है वह घोड़े पर मिट्टी की बनी हुई होती है और उसको आराध्य पूज्य के रूप में पूजा जाता है। तो अब बस वही हम यहाँ पर कह रहे हैं घोड़ा बावसी, यानी यह जो उसको घोड़े पर बावसी के रूप में उनको पूजा जाता है। तो ये आदिवासी भील गरासियों में इसकी बड़ी मान्यता है घोड़े बावसी की, ठीक है ना, आदिवासियों में। अब बात करते हैं कि भाई जो मिट्टी के घोड़े हैं वो कहाँ के फेमस है, अगर ऐसा प्रश्न आ जाए, मिट्टी के घोड़े, मिट्टी के घोड़े, मिट्टी के घोड़े कहाँ प्रसिद्ध है, तो ये काफ़ी पॉपुलर और आप सबको पता होगा मिट्टी के जो घोड़े हैं वो हरजी गांव में प्रसिद्ध है। कहाँ है? हरजी गांव में। राजस्थान के काफ़ी एग्जाम में ये आ चुका है कि भाई मिट्टी के घोड़े हैं वो कहाँ के प्रसिद्ध है, तो मिट्टी के घोड़े हैं वो हरजी गांव, ठीक है ना, जस्ट हमारे बिलोंग में ही पड़ता है, हमारे पास ही पड़ता है, तो घोड़े। <clears throat> Okay, तो ये आप समझ चुके हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट जो आपको पता होगा, कोठिया। कोठिया ये मिट्टी की बनी, मिट्टी की बनी अन्न भंडार, भंडार के लिए उपयोग। मतलब मान लीजिए कि भाई जैसे आपको कहते हैं ना कि आपको कोठी होती है एक, तो अभी अभी आज के समय क्या होती है, स्टील की कोठियाँ होती है जिसमें गेहूं वगैरह भरे जाते हैं अपने स्टोरेज के रूप में। पहले क्या होती थी, पहले अगर आपने देखा जाए एज 50 साल पहले की अगर बात करें, अब आज भी कहीं ना कहीं अगर देखा होगा तो क्या होता था कि पहले ये नहीं था इतना आयरन वर्क्स, तो उस समय क्या था, मिट्टी की एक जैसे मटका नहीं होता है, मटका तो एक छोटा पात्र होता है लेकिन बहुत बड़े लेवल पे एक बना दिया जाता है, लगभग 5-6 फुट का और 2-3 फुट चौड़ा गोल राउंड में, उसमें अन्न भंडार रखा जाता है, अन्न रखा जाता है स्टोरेज के रूप में। तो उसको हम कहते हैं यहाँ पर अगर आपको पता होगा कोठिया। क्या कहते हैं? कोठिया कहते हैं। मामा जी का घोड़ा हरजी, बिल्कुल बिल्कुल यही मिट्टी के जो मामा जी के घोड़े वो हरजी गांव के फेमस है। तो कोठिया आपको समय मिट्टी की बनी अन्न भंडार के लिए इसका उपयोग किया जाता है और ये आप सभी को इसके बारे में पता होगा। नेक्स्ट हम बात करें इसी तरह से, तो अब बात करते हैं नेक्स्ट है मौन। अब मुझे बताइए मौन क्या है, मौन क्या है बताइए, मौन, ठीक है ना। तो मौन के बारे में ध्यान रखिएगा कि जो अपने बात करें मेड़ता, मेड़ता चित्र में, मेड़ता चित्र में बात करें तो मिट्टी के पात्र, मिट्टी के मटके, मिट्टी के बड़े मटके, मिट्टी के मेड़ता चित्र में मिट्टी के जो बने जो बड़े मटके होते हैं उसको मौन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मौन कहा जाता है। ये आप सभी को लगभग पता होगा या फिर अब आपको पता लग गया होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करते हैं भराड़ी, और भराड़ी को आप इंपॉर्टेंट मान लीजिएगा, इसको मान लीजिएगा मोस्ट, ठीक है ना, इसको नोट कर लीजिएगा कि भराड़ी। अब भराड़ी के बारे में देखो प्रश्न काफी बार आया हुआ है कि आदिवासी भीलों के द्वारा लड़की के विवाह के अवसर पर घर की दीवार पर बनाए गए लोक देवी के चित्र, ये नोट कर लीजिएगा।